नमस्कार दोस्तों, जाने पहचाने चेहरे सीरीज़ के एपिसोड नंबर 21 में हम बात करने वाले हैं साउथ फिल्मों की एक जानी मानी शख्सियत Nassar सर की, जिनको अक्सर आपने साउथ की फिल्मों में काफ़ी सशक्त भूमिका में देखा होगा। साउथ फिल्मों में जब भी कभी किसी रॉ एजेंट, सीनियर ऑफिसर या दमदार सीरियस कैरेक्टर की ज़रूरत महसूस होती तो सभी के सामने Nassar सर का ही नाम सामने आता। बहुत सारी फिल्मों में इन्होंने दमदार विलन के रोल किए तो कई फिल्मों में Nassar sir highly positive roles में भी नजर आए। इनकी शुरुआती ज़िंदगी पर नज़र डालने पर पता चलता है कि Nassar sir Indian air force में एयरमैन थे। शायद इसी वजह से ये ऑफिसर सेंट्रिक रोल को इतनी बखूबी से प्ले करते हैं। साल 1985 में इन्होंने तमिल फिल्म कल्याणा अगाथिकल से बतौर सपोर्टिंग एक्टर अपना डेब्यू किया और धीरे-धीरे ये फिल्म मेकर्स की पहली पसंद बनते गए। एक्टिंग में नाम स्टैब्लिश करने के बाद इन्होंने डायरेक्शन में हाथ आजमाया, फिल्म प्रोडक्शन में उतरे, डबिंग भी करी और गाने भी गाए हैं। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम Nassar सर की शुरुआती ज़िंदगी से लेकर अब तक के सफ़र पर चर्चा करेंगे। तो दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो के साथ बने रहें। लेकिन दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, इससे पहले भी हमने इस सीरीज़ के अंतर्गत साउथ के most of the supporting actors की बात कर चुके हैं। बेसिकली इस सीरीज़ के अंतर्गत हम उन्हीं एक्टर्स की बात करते हैं जो सालों से हमें एंटरटेन कर रहे हैं और काफ़ी संघर्षों के बाद अपना नाम बना पाए हैं। चूँकि ये एक्टर फिल्मों में लीड रोल प्ले नहीं करते, इसलिए हम इन्हें पहचानते तो हैं लेकिन इन्हें अच्छे से जानते नहीं हैं। हम अपने वीडियो के माध्यम से इन्हीं एक्टर्स के संघर्ष की कहानी आपके सामने लेकर आते हैं। अगर आपने अभी तक इन वीडियोस को नहीं देखा है तो लिंक आपको ऊपर आई बटन पर मिल जाएगी, जिस पर क्लिक करके आप अपने पसंदीदा वीडियो को देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, Nassar सर का असली नाम है मोहम्मद हानिफ। ये तो इन्होंने अपना नाम बदलकर फिल्मी पर्दे पर Nassar कर दिया था। दोस्तों, Nassar सर इजिप्ट के प्रेसिडेंट जमाल अब्दुल नसर को अपना आइडल मानते हैं और उन्हीं के नाम पर इन्होंने अपना नाम Nassar रखा है। वैसे इनका जन्म 5 मार्च साल 1958 को चेंगलपट्टू में हुआ, जो कि तमिलनाडु का हिस्सा है। इनके पिता का नाम है महबूब बादशाह और इनकी माता का नाम है मुमताज। पिता इनके व्यापारी थे और इनकी माँ एक हाउसवाइफ। दोस्तों, इनका जन्म एक संपन्न परिवार में हुआ था। इनकी शुरुआती पढ़ाई चेंगलपट्टू से हुई और आगे चलकर इन्होंने Saint Joseph higher secondary school से अपनी इंटरमीडिएट तक की पढ़ाई पूरी करी। इसके तुरंत बाद Nassar मद्रास शिफ्ट हो गए और यहीं पर इन्होंने मद्रास क्रिश्चियन कॉलेज से अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट किया। चूँकि Nassar बचपन से ही फिल्मों को लेकर काफ़ी पैशनेट रहते थे, इसी वजह से ये मद्रास क्रिश्चियन कॉलेज में ड्रामा सोसाइटी का एक्टिव मेंबर बन गए। ये ड्रामा में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेते, ड्रामा की स्क्रिप्ट भी लिखते और कई कई बार डायरेक्ट भी करते। कॉलेज से निकलते ही Nassar सर ने इंडियन एयरफोर्स के लिए अप्लाई किया, जिसमें इनका सिलेक्शन हो गया और तकरीबन 10 सालों तक Nassar सर ने इंडियन एयरफोर्स में अपनी सेवा दी। इसके कुछ समय बाद ये एक्टिंग को लेकर काफ़ी ज़्यादा सीरियस हो गए। इन्होंने साउथ के दो बड़े एक्टिंग स्कूल से एक्टिंग की बारीकियां सीखी, जिसमें पहला था Tamil Nadu institute of film and television technology और दूसरा था South Indian film chamber of commerce film institute. अच्छे से एक्टिंग का प्रशिक्षण लेने के बाद Nassar sir Tamil film industry में रोल पाने की जद्दोजहद में लग गए। कई महीनों के संघर्ष के बाद Nassar सर को उनकी पहली फिल्म मिली। फिल्म थी के बालाचंदर की कल्याण अगतकल। इस फिल्म में Nassar सर सपोर्टिंग रोल में नजर आए। इसके बाद Nassar सर को एक बड़ी फिल्म में काम करने का मौका मिला। फिल्म का नाम था वलईकरण, जिसके हीरो थे सुपरस्टार रजनीकांत। फिल्म में Nassar निगेटिव रोल में थे और फिल्म कमर्शियली सक्सेसफुल रही। साथ ही साथ Nassar की परफॉर्मेंस की भी खूब तारीफ हुई। इसके बाद ये कविते पद निर्मल में मेन प्रोटैगनिस्ट के रोल में नजर आए। तकरीबन दो तीन फिल्मों के बाद ये वन्ना कनावगुल फिल्म में काफ़ी इंपॉर्टेंट मगर निगेटिव रोल में नजर आए, जिसमें इनकी परफॉर्मेंस की काफ़ी तारीफ हुई। पांच फिल्मों के बाद Nassar सर के हाथ वो फिल्म लगी जिसने इनकी किस्मत पूरी तरह से बदल दी। फिल्म थी सुपरस्टार कमल हसन की नायकन, जिसको मणि रत्नम ने डायरेक्ट किया था। फिल्म में Nassar असिस्टेंट कमिश्नर पाटिल के रोल में थे। अपनी परफॉर्मेंस के थ्रू इन्होंने लोगों को खूब इम्प्रेस किया और सही मायने में यही फिल्म Nassar सर की ब्रेक थ्रू फिल्म मानी गई। दोस्तों, कमल हसन और मणि रत्नम भी Nassar से इम्प्रेस हुए और इसी के बाद Nassar इन दोनों की मोस्ट ऑफ द फिल्मों में नजर आने लगे। इसके बाद Nassar कमल हसन की सत्या, प्रभु की मना सक्कुल और सत्यराज की पुथिया वानम जैसी बीसों फिल्मों में नजर आए। साल उन्नीस सौ नवासी में इन्होंने कोकिला फिल्म के जरिए तेलुगु इंडस्ट्री में और साल उन्नीस सौ नब्बे में मुकम फिल्म के जरिए इन्होंने मलयालम इंडस्ट्री में भी कदम रख दिया। साल उन्नीस सौ बानवे में अवरपू फिल्म में थेवर के इनके किरदार के लिए इन्हें तमिलनाडु स्टेट अवार्ड का बेस्ट एक्टर का स्पेशल अवार्ड मिला। साल उन्नीस सौ बानवे में Nassar Mani Ratnam की मूवी रोजा में नजर आए। फिल्म ने खूब सुर्खियां बटोरी और फिल्म कमर्शियली सक्सेसफुल भी रही। इस फिल्म में Nassar अपने कोलोनल रयप्पा के किरदार में छा गए। इसी साल की इनकी कमल हसन स्टारर थेवर मगन फिल्म भी इनके करियर की हाईलाइटेड फिल्मों में से एक रही। ये फिल्म भी सफल रही और Nassar की परफॉर्मेंस की काफी ज्यादा तारीफ हुई। साल उन्नीस सौ पचानवे तक Nassar तमिल, तेलुगु, मलयालम फिल्मों को मिलाकर सौ से अधिक फिल्मों में काम कर चुके थे। ये एक एक साल में बीस बीस फिल्मों में काम कर रहे थे और हर बड़ी फिल्म में इनका चेहरा साफ तौर पर देखा जा सकता था। साल उन्नीस सौ पचानवे में इन्होंने सनी देओल की मूवी अंगरक्षक के जरिए बॉलीवुड में भी कदम रख दिया। इसके अलावा ये क्रिमिनल, बॉम्बे और इंदिरा जैसी बड़ी फिल्मों में नजर आए। बॉम्बे फिल्म में तो ये arvind swamy के पिता के रोल में थे और एक बार फिर अपनी परफॉर्मेंस के जरिए सभी का दिल जीत ले गए। अब Nassar डायरेक्शन में भी उतर आए। साल उन्नीस सौ पचानवे में इनकी पहली डायरेक्ट की हुई फिल्म अवतारम रिलीज हुई।
इस फिल्म में Nassar बतौर लीड हीरो नजर आए, लेकिन ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर अच्छा परफॉर्म नहीं कर सकी। इसके बाद साल उन्नीस सौ सत्तानवे में देवाथई नाम की इन्होंने अपनी दूसरी फिल्म डायरेक्ट करी। इसके बाद ये डायरेक्टर राजीव मेनन की मूवी मिनसारा कनावू, मणिरत्नम की मूवी इरुवर और एस शंकर की मूवी जीन्स जैसी हाईली सक्सेसफुल फिल्मों का भी हिस्सा रहे। इन फिल्मों में Nassar की एक्टिंग का अलग ही लेवल देखने को मिला। 2002 में तामिज फिल्म के लिए Nassar सर को बेस्ट विलन का तमिलनाडु स्टेट अवार्ड मिला। इसके अलावा इम मगम, देवैया थिरुमगल और कविता थलाइवन जैसी फिल्मों के लिए इन्हें बेस्ट सपोर्टिंग एक्टर का तमिलनाडु स्टेट अवार्ड भी मिला। वहीं दूसरी ओर ये सिम्हाद्री, भागीरथा, पोकरी, रेडी, गोलीमार, जिगर कलेजा, मिस्टर परफेक्ट, धामू और एक कदम से लेकर बाहुबली जैसी तेलुगु फिल्मों में भी नजर आए। हिंदी फिल्मों पर नज़र डालें तो इन्होंने चाची 420, राउडी राठौर, द गाजी अटैक और डीडे जैसी बहुत सारी फिल्मों में काम किया। दोस्तों Nassar सर ने बहुत सारी फिल्मों की डबिंग भी करी है और बहुत सारी इंग्लिश फिल्मों में काम भी किया है। ये साउथ इंडियन आर्टिस्ट एसोसिएशन के मेंबर भी हैं। बात करें इनके मैरिटल स्टेटस की तो मैं आपको बता दूं इनकी शादी जानी मानी प्रोड्यूसर कमीला जी से हुई है, जो कि फ़िलहाल इस समय पॉलिटिक्स में पूरी तरह से एक्टिव हैं। इस शादी से इनको तीन बेटे हैं। बड़े बेटे का नाम है अब्दुल हसन फैज़ल, जो कि 2014 में टी सिवा की मूवी से अपना डेब्यू करने वाले थे, लेकिन उसी दौरान इनका मेजर एक्सीडेंट हो गया था, जिस वजह से ये इस फिल्म में काम नहीं कर सके। वहीं इनके दूसरे बेटे का नाम है लुत्फुद्दीन और तीसरे बेटे का नाम है अबी हसन। तो दोस्तों ये रहा Nassar सर पर हमारा एक डेडिकेटेड वीडियो। आपको Nassar सर कैसे लगते हैं आप नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। साथ ही साथ नेक्स्ट अब आप किस एक्टर के बारे में जानना चाहते हैं ये भी नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।